एक वाकई में दिल देहलाने वाली घटना सुबह सामने आई और उसने ये सोचने को मजबूर किया कि ये जो नफरत रोज आपके घरों में परोसी जाती है टीवी चैनल के माध्यम से आपके ड्रॉइंग रूम में आपके बेडरूम्स में जहां देखो वाट्साप के माध्य हम से सोचल मीडिया के माध्यम से ये नफरत वाकई में इस देश के लोगों को हैवान और राक्षस बना रही है कहां ले आई है ये नफरत इस देश को योगी और मोदी की ये नफरत ने इस देश के लोगों को दरिंदा और हैवान बना के रखती है जैपुर मुंबई की ए पास खड़े होकर जिसमें दो मुसल्मान थे खड़े होकर कहा अगर हिंदुस्तान में रहना है तो योगी मोदी कहना है ये कौन सी भक्ती है ये क्या हैवानियत है पहले उसने गोली मारी अपने वरिष्टी करा मीना को उसके बाद मधुबनी के एक व्यक्ति अब्दुलकाद के माध्यम से पता चलता है वो दिखाते हैं कि पाकिस्तान में आपके आका है और हिंदुस्तान में रहना है तो योगी मोदी कहना है ये क्या हो गया है इस देश में? और कम सोचेंगे हम की नफरत के चलते हम इस देश में जॉंबीज बना रहे हम इस देश में चलते फिरते हैवान बना रहे है आज चेतन सिंथा कल कोई और होगा इस पर विचार कम होगा क्या नफरत से भरा यह देश कभी आगे बढ़ पाएगा क्या इसकदर नफरत गोलने के बाद इस देश का स्थित्व बचेगा आज सवाल सब के सामने ये है कि ये सिर्फ चेतन सिक की बात नहीं है या टीकराम मीना की बात नहीं है या अजगरकाई या अब्दुल कादिर की बात नहीं है विधोट अब आप उसको जो भी खहलेई किवा przedstaw at आवे कि वह मानसी कृट से परिशान था तो ऐसा वक्ति लौक रीики MAX तरही क्यूं था लेकिन ट्रिगर जो था व้ था हिंदो मुसल्मान है लड़ाई एक हिन्दुस्तान पाकिस्तान था ट्रिगर जो था वो मधी योगी की भ और इतने मीडिया के साथियों से कहूंगी आपके हाथ खुन से सले हुए है क्योंकि इस कतले आम में आप भी उतने ही शामिल हैं। जो रोज नफरत का बाजार लगाते हैं याद रखिए ये लोगों की जान ले रहा है। अपनी टी आरपी के लिए जो आपस में लोगों को लड़वाते हैं वो किसी का घर तबाह कर रहा है। कब सोचिएगा इसके बारे में। नफरत के बाजार में महबत की दुकान चलानी जरूरी है लगानी जरूरी है उसका बढ़ना जरूरी है। क्योंकि लोग महबत से एक साथ और शांती से एक साथ रह सकते हैं। नफरत करके, घरणा करके, लड़के, भिड़के, मार काट करके कभी किसी का भला नहीं हुआ है। इस देश को बक्ष दीजिए और आपस में लोगों को लड़वाना छोड़ दीजिए।